Hello everyone good evening सबी लोगों को आज की वीडियो में हम coordination compound को अगले 10 में फटापट से रिभाइश करते माले एक एक important point एक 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 फैट जो के important है आपको जानने के लिए वह हमें session में cover करेंगे let's start the session let's go first chlorophyll is a coordination compound of dash मेटल कौन सा मेटल mg हीमोगोब एक कौन सा मेटल एफ़ वितामिन विटल इसका का होल 6 3 प्लस 3 C L माइनस इस यहलो कलर ऑफ कोबाल एन हट एन है को फाइफ 3 प्लस 2 C L माइनस इस परपल कलर आफ कोबाल्ट NH3, 4, 3, plus CL- is, इसके दो वर्जन होते हैं एक उधाँ ट्रांस वर्जन, एक उधाँ सिस वर्जन ट्रांस वर्जन कलर इस ग्रीन सिस वर्जन इस वाइलेट NICO4 का शेप क्या होता है, टेट्राहेडरल PT-Cl4, 2- का शेप क्या होता है, बताएए स्क्यक्वाइर प्लेट कथ क्या होता है, टेट्राहेडरल कौन कौन से हैं तो पहला है हमारा एथेन 1,2 डायमीन और दूसरा इस ऑक्सलेट इनके फटावट से लग रहा हूं देखो ऐसे होता है यह ठीक है और दूसरा हमारा ऑक्सलेट कैसा होता है C2O2- एक्जामपल ओफ पॉली डेंटेट लिगेंड तो फर्स्ट इस एडी टीए 4- इसका फुल्फा में इथाइलीन डायमीन टेट्राइसिटेट एंबी डेंडेंड लिगेंड के एक्जामपल क्या है दो NO2- और SCN- होमोलप्तिक कॉम्पलेक्स का मतलब क्या होता है complex in which metal is bound to only one kind of donor group हेटलप्तिक कॉम्लेक्स का मतलब क्या होता है complex in which metal is bound to more than one kind of donor group दूरिंग नेमिंग वर्ट्स यूस्ट फर एस टू एस्टी इस यू और तो स्टू को एस्टू को क्या बोलते हैं नाइट्रो साइल टेट्रामीन एक्कोडॉराइट डो कोबाल्ट थ्री ख्लोड फॉर्मलाविल वी इन महान सापका का फॉर्मलिय क्या होगा तो आराम से इसको करना वीडियो पॉस करके आंसर आएगा हमारा कोबाल्ट एnes 3 का होल 4 फिर 22 विचिल फिर पूरे मैं पूर्ण कि इसको भी तुम पॉस कर के करूं मैं आंसर बता रहा हूं आंसर इस पोटेशियम ट्राइओ अग्जेलर टो रोमेट थर्ड टाइप अफ्ट्रक्च्छल आइसोमर इन कॉडिनेशन कंपाउंड तो कितने टाइप के होते हैं जी चार टाइप के होते हैं पहला टाइप क्या होता है लिंकेज आइसो तीसरा आइनाइजेशन और चौहता सॉल्विट इसोमरिजम टाइप सब्स्टिरियो इसोमरिजम इन कॉडिनेशन कंपाउंड दो तरीके के होते हैं पहला जोमेटिक इसोमेरिजम तूसरा अप्टिकल आइसोमेरिजम स्क्वेर प्रेन कॉम्प्लेक्स टाइप में वी एक् इसोमर्स औफ में टू बीटू इस क्या होगा जी दो होंगे नमर और जमें शोन बाइन मैं थ्री बी थी और नाम क्या-क्या होंगे जी तो एमें थी भी थी हमें केवल दो ही शो करेगा जिनका नाम होगा एक का फेशियल एंड सेकिंड का मैरी डॉनल इसोमर अच्छा या में आ चुका है दोस्त बहुत इंपोर्टेन ध्यात रखना विच आई सोमर पीटी सील टू एन टू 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 प्लस चो ऑप्तिकल एक्टिविटी कौन सा होता है सिस होता है सिस होता है इन कॉंप्लेक्स सी ओ एनस्ट का गोल फाइब अनो टू सील टू डैश कलर इस ऑप्टे जरू बाउंड होगा तो कौन सा कलर आएगा येस यलो इन स्कॉर बिलेंट जोमेट्री ता है इंवाल्ड इस कौन सा होता है डी एस पी टू हाइप्रिड और्बिटल्स दू नोट एक्चुली एग्जिस्ट टू और फॉल्स एकदम ट्रू राइट दे स्पेक्ट्र केमिक सीरीज यहां पर मैं आपको स्पेक्ट्र केमिकल सीरीज रटवा दूंगा ध्यान से सुनना मेरी बात को ट्रिक बताता हूं मैं आपको इसकी पहले क्या होता है कोबाल्ट आता है ठीक है यहां पर कोबाल्ट यह कोबाल्ट नहीं है यहां पर कालब मोनोक्साइड है बस समझ इनसानों ने हद कर रखी है तो यह सीरीज चल रही है ध्यान रखना है इस पेक्ट्र केमिकल सीरीज है तो इस तरीके से चलती है देखो यह है सीटू अफर होगे सीटू अफर के बाद क्या आएगा ओ फिर से कल सुकून बरी नीन आई यह इसका पूरा सिस्टम है अगर यह तुमने आद कर लिए चैप्टर का 50% काम तुमारा हो गया इसके बाद यह आएगा और ऐसे चलेगा यह मैंने बनाया निमोनिक अपने टाइम पर थोड़ा मुझे पता है थोड़ा सा गड़बड है बड़ मत तरीके से चलता जाएगा और यहां तक हम आपस ट्रॉंग फिल्लेगंड होते हैं इसके बाद वीक फिल्लेगंड कौन-कौन से होंगे जो इसके बाद वाले होंगे बताब एस्टू सी टू और यह सारे इस बीक फिल्ल हो जाएंगे डेल्टा टी इस उकल टू एक्स असे डेश दू डेश क्या होता है वाइल होता है दू डीडी ट्रांजिशन मिनरल बेराइल फ्रमुला इस क्या होता है बेराल का फ्रमुला बीए 3 एल 2 SI 6 O 18 Dissociation Constant is also called क्या बोलते हैं Instability Constant calculate overall complex dissociation equilibrium constant if beta 4 equal to 2.1 into 10 की power 13 Overall complex dissociation equilibrium constant होता है 1 by beta 4 जो की हो जाएगा जब तूम इसको इसको लटा रखोगे तो आजाएगा एंसर 4.7 इंटो 10 के पाव माइनस 14 हाडनेस अवाटर केन वी एस्टिमेट टेड बाय सिंपल टाइटरेशन विद्ट किस से एन इंटो एडी टी ए एग्जामपल ऑफ एक्ट्रेक्शन ओव मेटल इन विच कॉंप्लेक्स फॉर्मेशन टेक प्लेस इस गोल एंग इस इस पर प्रिफिकाशन अंट्रों थिर इस प्लेस निकल रोद्यम एंटो इस यूल इस पर क्या वोलते है इसको इस रोदियम ओंट में इसको विल गिंस केटलिस्ट यूज्स यू उस वर हाइपो सॉल्टिशन बोलते हैं कि इसको हाइपो विच डीकम्पोज था अंडीकम्पोज एची बीया टू फॉम ओ कॉम्प्लेक्स आयन को येस तो कॉम्प्लेक्स आयन को लिख देता हूं का होल थ्री माइनस जिन नीट में आज चुका है बहुत इंपोर्टेंट है एक्सिस यू और फी और रिमूब बाई चिलेटिंग एजेंट डेशन डेश कॉम कॉम से डी पैनिसिलमाइन डेश फेरोग्जाइम भी एडी टीए इस यूसे ट्रीट्मेंट ऑफ देश कि डेश एफेक्टिवली इनिवेट्ट ऑफ ट्यूमर्स एक्जामपल कॉन इनिवेट करता है जी सम कॉडिनेशन कंपॉंट्स ऑफ प्लैटिनम जिनका एक्जामपल है सिस प्लैटिन इडी टी इस डैस जैनेट लिगेंड विच फोर एंड टू डैश तो इडी टीए कितना होता है है जिसमें चार क्या कौन से एटंस होते है नाच्रो जोता है यह चार औप्स होते हैं नुट करते हैं हमारी शीरीज इसी साहत खतब होती है